नमस्कार साथियों, CBVikal iTi गुरु में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, iti ncvt का रिजल्ट तो जारी हो चुका है, लेकिन एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। ये किसी एक की नहीं, किसी दस की नहीं, किसी सौ की नहीं, बल्कि कई लोगों की प्रॉब्लम है। बहुत बड़ी समस्या है और समस्या है यहाँ पे कि Formative Assessment में जो नंबर कम आया है, यहाँ पे पासिंग मार्क्स में 120 नंबर लिखा है और यहाँ पे देखिए तिरानवे नंबर आया है। ऐसे में बहुत आपको दिखाने वाला हूँ, पूरा विस्तार से समझ लीजिए कि प्रॉब्लम क्या है और फिर इसका समस्या का समाधान क्या होगा। पूरा डिटेल में आपको इस वीडियो में जानकारी मिलने वाली है। दोस्तों, यहाँ पे अगर 120 नंबर पासिंग मार्क्स है तो यहाँ पे तिरानवे नंबर, तिरानवे नंबर आया है, इसका मतलब ये क्या है, ये फेल है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ऊपर देखिए लिखा गया है, यहाँ पे ऊपर लिखा है you have passed, आप पास हो चुके हैं, मतलब यहाँ पे आपको पास कर दिया गया है, लेकिन यहाँ पे भैया नंबर कम है तो पास कैसे हो जाएंगे। एक बहुत बड़ी मिस्टेक है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। और एक की दो, दो की नहीं है, दस की नहीं है, कई लोगों की प्रॉब्लम है। मैं आपको और भी रिजल्ट दिखा दे रहा हूँ, फिर इसके बाद बताता हूँ आगे क्या करना होगा। ऐसे ही दोस्तों एक रिजल्ट आप यहाँ पे चेक करिए, यहाँ पे देखिए ऊपर लिखा गया है पास, ठीक है, और नीचे यहाँ पे देखिए Formative Assessment में जो है यहाँ पे नब्बे नंबर मिला है 120 में से। मतलब मैं जितने मुझे रिजल्ट मिले हैं उसमें से जो है 100 कोई भाई पार गया ही नहीं है, जो कि पासिंग मार्क्स 120 नंबर है, इसके बावजूद भी पार नहीं गए हैं, 100 के पार कोई गया ही नहीं लगभग। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है और मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, फिर बताता हूँ क्या समस्या का समाधान है। यहाँ पे दोस्तों देखिए Formative Assessment में 120 नंबर पासिंग में अट्ठानबे नंबर मिला है, ठीक है। आगे देख लीजिए, यहाँ पे दोस्तों देखिए 89 नंबर, नवासी नंबर आया, 120 में से पासिंग मार्क्स होना चाहिए और नवासी नंबर यहाँ पे आया है, 200 नंबर से जो पूर्णांक होता है। अब सवाल यहाँ पे दोस्तों ये जो Formative Assessment यानी सेशनल का एग्जाम होता है ये कॉलेज के हाथ में होता है, तो मिस्टेक कहाँ पे हुई है, कॉलेज के द्वारा हुई है या फिर डीजीटी के द्वारा हुई है, फिर एनसीवीटी मतलब किसके द्वारा हुई है, ये सबसे बड़ा सवाल यहाँ पे है। ये प्रॉब्लम है कई लोगों की है कि सबका जो Formative Assessment का जो रिजल्ट है वो, अ, सबका जो है इतना ही शो कर रहा है, किसी का जो है हंड्रेड के ऊपर तो लगभग गया ही नहीं है। अब सवाल दोस्तों यहाँ पे है कि यहाँ पे 120 होना चाहिए, यहाँ पे पास लिखा है तो इसका मतलब नवासी नंबर मिला है, इसका मतलब फेल है। लेकिन यहाँ पे सवाल बहुत बड़ा ये है, इस समस्या का समाधान क्या है। दोस्तों आपको कुछ चिंता नहीं करना है। सबसे पहले आपको देखिए, अगर आपका जो है, अ, ऐसा प्रॉब्लम है तो आपको अपने कॉलेज में एक बार संपर्क करना है, क्योंकि जो Formative Assessment का नंबर होता है वो कॉलेज वाले चढ़ाते हैं। तो कॉलेज वाले आपको बताएंगे कि प्रॉब्लम क्या है, क्यों ऐसा नहीं हुआ। अगर मान लेते हैं कॉलेज वाले अपडेट दिए होंगे, आपका नंबर जो है वो क्योंकि कॉलेज के हाथ में होता है तो कॉलेज को अच्छे से पता होगा कि आपको कितना नंबर वो दिए हैं, ये तो पता होगा, पक्का है। तो कॉलेज में एक बार संपर्क करिए। अगर कॉलेज वालों ने नंबर आपको 120 से ज़्यादा दिया है तो पक्का भैया जो मिस्टेक है ये एनसीवीटी की तरफ से या डीजीटी की तरफ से मिस्टेक है, और बहुत बड़ी मिस्टेक है, क्योंकि रिजल्ट जारी होने के बाद सबके ईमेल पे जो आप मैसेज यहाँ पे लोग चेक कर पा रहे हैं या फिर जो अपना ऑनलाइन चेक, चेक कर रहे हैं, उसमें ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। दूसरी बात यह है कि अभी सर्वर डाउन चल रहा है, जिसकी वजह से भी बहुत सारे लोग अपना रिजल्ट नहीं चेक कर पाएंगे।
कर पाए हैं, लेकिन जो रिजल्ट चेक कर रहे हैं उनका प्रॉब्लम यही आ रहा है। तो हो सकता है कोई सर्वर डाउन की वजह से प्रॉब्लम है, आगे वहाँ पे संशोधन हो रहा हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है, तो आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे आपकी गलती नहीं है, हो सकता है कि आपका रिजल्ट संशोधन हो जाए। और यहाँ पे जैसे मान लीजिए छः में छः सौ में से तीन सौ निन्यानवे नंबर मिला है तो आपका परसेंटेज भी और ऊपर जा सकता है, क्योंकि यहाँ पे नंबर आपका बढ़ सकता है। तो आप थोड़ा सा वेट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करिए, फिर इसके बाद जो इस बात को थोड़ा सा और ऊपर तक पहुँचाया जाएगा, ताकि जो आपका जो रिजल्ट, आपका जो भविष्य है वो खतरे में ना जाए भाई। क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं आवाज़ उठाएंगे तो हो सकता है कि आपके रिजल्ट के साथ खिलवाड़ हो सकता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे तो मैं फिर से एक बार जो है आप जो अपनी बात है वो ऊपर तक पहुंचाऊंगा, ताकि जो है कुछ लोग जाने समझें, इसको बाद संशोधन करें और आपका रिजल्ट जो रिजल्ट है उसका सुधार हो सके, ताकि आपका भविष्य बन सके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.